इसके अंदर चढ़ने के लिए ना पहले यहाँ पे पैर रखो, पकड़ो, एंड जब आपको ऐसा कुछ व्यू आए ना उसके बाद जाके।
Welcome back to another video. मेरा नाम है अमोघ। I hope आप सब लोग अपनी लाइफ में बढ़िया कर रहे होंगे। मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। आज जिस गाड़ी का वीडियो लेकर आया हूँ ना, भाई साहब क्या अमेजिंग गाड़ी है। इस गाड़ी को कोई भी इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है। इंडिया की most favourite and demanding SUV which is the Toyota Fortuner. भाई कोई भी इंट्रोडक्शन की रिक्वायरमेंट नहीं है, गाड़ी देख के ही समझ में आता है कि एक बढ़िया बंदा बैठा हो गाड़ी के अंदर। बट the twist is, ये गाड़ी है automatic and petrol. Diesel Fortuners तो आपने बहुत देखी होंगी, आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। अगर आप 2024 के अंदर फॉर्च्यूनर लेना चाहते हो Top Model petrol engine के अंदर, तो आपको क्या-क्या मिलता है। सो ये है all new 2024 Toyota Fortuner four by two automatic petrol engine के साथ ये गाड़ी आती है। फ्रंट में you all know आपको मैसिव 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 लुक्स मिलते हैं एंड डिजाइन मिलता है। आप ये चेकआउट करो, गाड़ी कितनी अमेजिंग लग रही है। कलर्स देखो गाड़ी के अंदर बहुत सारे आते हैं, बट मेरा ये फेवरेट कलर है जो कि अगर आप देखोगे दिन में लगता है पर्पलिश कलर, एंड अगर रात में देखोगे तो ये लगता है प्रॉपर प्रॉपर ब्लैक कलर। मेरा one of the favourite colour है फॉर्च्यूनर के अंदर, अगर वाइट नहीं प्रेफर करता मैं। So coming to the front part, front में आपको मैसिव सबसे पहले तो लुक्स मिलते हैं, एंड यार गाड़ी मैसिव है ना तो सब कुछ मैसिव है इसका। फ्रंट में मैसिव टोयोटा का लोगो, मैसिव फ्रंट ग्रिल जिसके अंदर आपको पियानो ब्लैक इंसर्ट्स मिलेंगे, क्रोम एक्सेंट्स मिलते हैं यहाँ पर, and these are the LED headlamps, projector headlamps and LED DRLs। ये भी बहुत प्रीमियम है, बहुत अमेजिंग थ्रो है। स्टॉक इतना अमेजिंग थ्रो है गाड़ी का। नीचे आपको बम्पर के ऊपर मिलते हैं फॉग लैम्प्स, which is ये आफ्टर मार्केट लगवाए हुए हैं क्योंकि फॉग लैम्प्स का थ्रो इतना अच्छा नहीं है। Front parking sensors, indicators, DRLs। Front में आपको मैसिव स्किड प्लेट मिलती है सिल्वर कलर की, फोर पार्किंग सेंसर्स मिलेंगे। साइड प्रोफाइल की बात करें तो आपको ब्लैक कलर की क्लैडिंग मिलती है जो all over the car run करती है। एंड अगर हम फोर बाई टू पेट्रोल के बारे में बात करते हैं तो पेट्रोल इंजन के अंदर आपको कुछ ऐसे अलॉय व्हील्स देखने के लिए मिलेंगे विद सिक्स स्ट्रट। ब्रिजस्टोन का इसके अंदर टायर आएगा। एंड प्रोफाइल की बात करें तो two sixty five, sixty five R seventeen, seventeen inches के मैसिव अलॉय व्हील्स मिलते हैं इसके अंदर। आप साइज चेकआउट करो यार टायर का। These are the O R V Ms with turn indicators and puddle lamp का फीचर भी आएगा इसके अंदर। Electronically adjustable and electronically foldable feature है इसके अंदर। प्लस कंपनी से ही इसके अंदर एक्सेसरी लगवाई हुई है जिसके अंदर आपको welcome feature मिलता है। की को लॉक करोगे तो कार लॉक हो जाएगी एंड ओ आर वी एम्स भी फोल्ड हो जाएंगे, एंड इग्निशन ऑन करेंगे तो O R V Ms automatically unfold हो जाएंगे, जो कि एक्सेसरी का पार्ट है। साइड में आपको क्रोम डोर हैंडल्स मिलते हैं with request sensor, chrome lining मिलेगी आपको साइड प्रोफाइल पे। एंड यार ये क्रोम लाइनिंग ना सच में बहुत प्यारी लगती है जो all over the car run करती है। नीचे फॉर्च्यूनर की जो आप क्लैडिंग देख रहे हो वो एक्सेसरी का पार्ट है।
यहाँ पे आपको फुटरेस्ट मिलेंगे, chunky massive footrest, roof rails मिलते हैं आपको fortuner के अंदर, सिल्वर कलर के फंक्शनल रूफ रेल्स। इसका फ्यूल टैंक 80 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है एंड माइलेज तो ना पूछो, ज़्यादा बेटर है। Coming to the rear profile, भाई ये गाड़ी कितनी भी ओल्ड हो जाए लगती एकदम अमेजिंग है। आपको मैसिव इसके स्पॉइलर मिलेगा, स्पोर्टी लुकिंग मैसिव स्पॉइलर। पीछे आपको high mount stop lamp, rear defoggers, wipers, Toyota का लोगो, fortuner की badging, number plate housing, reading lamps, plus आपको यहाँ पे मिलते हैं टेल लैम्प्स, जो कि फोर बाई टू automatic के अंदर आपको कुछ ऐसे टेल लैम्प्स मिलेंगे, सिक्वेंशियल नहीं मिलते। बम्पर के ऊपर आपको चार पार्किंग सेंसर्स मिलेंगे, रिफ्लेक्टर्स मिलेंगे एंड ये आप देख रहे हो इसका spare wheel and exhaust tip, towing hook. So boot open करने के लिए आपको तीन ऑप्शंस मिलते हैं। आपको की के ऊपर भी बटन मिलता है जिसको आप प्रेस करके बूट ओपन कर सकते हो, यहाँ पर भी बटन मिलता है जिसको आप प्रेस करके इसका बूट ओपन कर सकते हो एंड आपको अंदर भी एक बटन मिलता है जिसको आप प्रेस करके इसका इलेक्ट्रॉनिक बूट ओपन कर सकते हो। And this is so satisfying. Features देती है fortuner में toyota जो कि रिक्वायर्ड होते हैं, नेसेसरी होते हैं। एंड आप ये देखो गाड़ी के अंदर सामान भरा हुआ है, फिर भी अच्छा खासा स्पेस है इसके अंदर। मतलब थर्ड रो तो देखो किड्स के लिए सफिशिएंट है, बट अगर आपको एक ऐसी गाड़ी चाहिए जिसमें पांच लोग ही ट्रेवल करते हो ना, भाई इसके अंदर मैसिव मैसिव स्पेस है। स्पेस की तो गाड़ी के अंदर कोई कमी नहीं है। बट हाँ, ये वाला फीचर मुझे लगता है कि toyota को देना चाहिए था, इलेक्ट्रॉनिक सीट्स देनी चाहिए थी। ये भी आज भी मैनुअली आ रही हैं। बाकी पीछे आपको एक रीडिंग लैम्प मिल जाएगा एंड आपको एसी वेंट्स मिलेंगे, यहाँ पे ग्रैब हैंडल्स मिलता है एंड चार्जिंग पोर्ट्स मिलेंगे। ज़्यादा फीचर्स तो देखो toyota नहीं देती है, बट जो देती है मेरे हिसाब से सफिशिएंट है यार। ठीक है, आजकल के टाइम में बहुत सारे फीचर्स आप कहोगे कि मिसिंग है fortuner के अंदर, बट यार इस गाड़ी को ना मैं आपको ओवरऑल फील बताऊंगा। मैंने दो सौ ढाई सौ किलोमीटर ये गाड़ी चलाई है, मैं आपको इसका ओवरऑल फील बताऊंगा ये गाड़ी किन मायनों में बहुत बढ़िया है। यहाँ पे आपको fortuner की बैजिंग मिलेगी, सिल्वर फिनिश मिलेंगे, chrome door handles, all four windows आपको auto up auto down function के साथ मिलते हैं। लेदर अपहोल्स्ट्री मिलेगी ब्लैक कलर की एंड वाइट कलर की स्टिचिंग मिलती है यहाँ पे। Speakers, one litre bottle holder, magazine holder. अच्छा, इसके अंदर भी दो ऑप्शंस आते हैं इंटीरियर के अंदर, एक टैन और एक ब्लैक। हमने टैन मांगा था लेकिन टैन मिला नहीं, बट ब्लैक में भी गाड़ी अच्छी लगती है। ये गाड़ी के सीट्स हैं, तीन आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलेंगे, आर्म रेस्ट मिलता है प्रॉपर, एक minute, proper arm rest with two cup holders मिलते हैं इसके अंदर, आइसोफिक्स स्टाइल सीट्स माउंट मिलेगा। एंड सबसे बेस्ट पार्ट है one one touch tumble down. ये देखो आप कितना इजी है इसको टम्बल करना एंड आप पीछे जा सकते हो, बट पीछे तो सिर्फ बच्चों के लिए ही स्पेस है ऑनेस्टली जो चीज़ है।
इसको अप करते हैं ना, आप इसको बैक रेस्ट एंगल को भी एडजस्ट कर सकते हो। देखो ये मैक्सिमम है और वो मीडियम लेवल पर है। इसके अंदर हॉप इन करते हैं। So the best part is भाई इसको ऐसे चढ़ के जो चढ़ने का इसके अंदर फन है ना भाई, वो नेक्स्ट लेवल है, अमेजिंग। मतलब फील गुड फैक्टर तो है भाई फॉर्च्यूनर के अंदर। शट करते हैं, प्रॉपर थर्ड साउंड मिलेगा एंड इंडिकेटर शट करते हैं सबसे पहले। फ्रंट सीट्स मेरे हाइट के अकॉर्डिंगली एडजस्टेड है, which for reference is five nine. फिर भी आपको मैसिव स्पेस मिलता है, यहाँ पे स्पेस की कोई कमी नहीं है। पैर को नीचे स्ट्रेच करने के लिए स्पेस मिलेगा आपको एंड आप सीट्स को ऐसे एडजस्ट भी कर सकते हो। सो ये वाली जो सीट्स है वो मैंने पूरी आगे कर दी है। उसके बाद भी देखो मेरे पास decent amount of leg room है विच इज सफिशिएंट. एंड अगर हेडरूम की बात करूँ तो आप ये चेक करो, प्रॉपर आपको अच्छा खासा हेडरूम मिलता है, तो स्पेस की कोई कमी है ही नहीं गाड़ी के अंदर। Grab handle and hook, rear AC vent, यहाँ पे भी आपको एसी कंट्रोलर यूनिट मिलता है, ऑटो का फीचर यहाँ पे भी मिलेगा आपको। इसके अंदर आपको एलईडी रीडिंग लैम्प्स भी मिलेंगे, AC vent, grab handle and hook and feel good factor है। आपको जो एक अपहोल्स्ट्री मिलती है ना ब्लैक कलर की परफोरेटेड, बहुत प्रीमियम फील है। आइसोफिक्स चाइल्ड सीट्स माउंट है गाड़ी के अंदर, सिक्स एयर बैग्स है गाड़ी के अंदर, हाइट एडजस्टेबल सीट बेल्ट्स मिलेंगी। काम के फीचर्स आपको पता है टोयोटा हर काम का फीचर देती है। यहाँ पे आपको ट्वेल्व वोल्ट का पावर आउटलेट मिलेगा, स्पेस मिलता है सामान रखने के लिए, सिल्वर फिनिश, यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। फ्लोर हम्प ऑलमोस्ट फ्लैट है, तीन लोग इसके अंदर कंफर्टेबली फिट इन हो सकते हैं। आप ये देखो मैं यहाँ पे बैठा हूँ, कंफर्टेबल हूँ, थोड़ा अपराइट पोजीशन है बट ठीक है, नॉट एन इशू। ऐसा कुछ आपको डैशबोर्ड मिलेगा गाड़ी के अंदर, all black interiors, basic but premium I would say. अब चलते हैं गाड़ी के आगे की तरफ। प्लस यहाँ पे आपको एक हुक भी मिलता है बैग्स को हैंग करने का, विच इज़ नाइस. चलते हैं गाड़ी की आगे की तरफ। ड्राइवर साइड डोर ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिलता है कीलेस एंट्री के लिए। यहाँ पे भी आपको सिल्वर फिनिश मिलेगी, क्रोम डोर हैंडल्स, ट्विटर शेश, यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक्स मिलेंगे बट ये लेदर अपहोल्स्ट्री मिलती है यहाँ पे आपको वाइट स्टिचिंग के साथ। One litre bottle holder, magazine holder, speaker grill and power window control का स्विचेस मिलेंगे आपको, lock unlock button and O R V M control करने के बटन्स वो आपको यहाँ पे मिलते हैं। इस वेरिएंट के अंदर आपको फोर बाई टू ऑटोमेटिक के अंदर टॉप मॉडल में driver side and passenger side दोनों सीट्स पे आपको इलेक्ट्रॉनिक सीट्स मिलेंगी। ऐसे आप आगे कर सकते हो, पीछे कर सकते हो, ऊपर कर सकते हो, नीचे कर सकते हो एंड बैक रेस्ट एंगल को भी आप इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट कर सकते हो। ये गाड़ी के पेडल्स हैं, ऑटोमेटिक कार है, प्रॉपर डेड पेडल मिलेगा आपको इसके अंदर। Fuel lid opener, bonnet opener, यहाँ से आप इलेक्ट्रॉनिकली रियर बूट को ओपन कर सकते हो। Front parking sensors on off करने का बटन, यहाँ पे आपको कप होल्डर मिलता है। एसी वेंट्स के सराउंड में सिल्वर फिनिश मिलेगी, engine start stop button chrome inserts के साथ। चलो गाड़ी के अंदर चलते हैं and the best part is एक बार ज़रूर करके देखना। इसके अंदर चढ़ने के लिए ना पहले यहाँ पे पैर रखो, पकड़ो एंड जब आपको ऐसा कुछ व्यू आए ना उसके बाद जाके आप इस गाड़ी के अंदर बैठ के देखना यार, क्या अमेजिंग फील है।
चलो यहाँ की बात करते हैं। यहाँ पे आपको nice leather wrap steering wheel मिलता है, यहाँ पे आपको वुड फिनिश मिलेगी, toyota का लोगो, हॉर्न जो कि आफ्टर मार्केट लगवाया हुआ है। fortuner में ऐसे ही हॉर्न्स अच्छे लगते हैं टू बी ऑनेस्ट। यहाँ पे आपको सिल्वर फिनिश मिलेगी, वाइट स्टिचिंग मिलती है स्टीयरिंग व्हील के ऊपर। इसको बूट अप करते हैं, सो ऐसे fortuner बनी हुई आएगी, जो बहुत अच्छी लगती है। यहाँ पे आपको स्टीयरिंग व्हील पे कंट्रोल्स मिलेंगे। ये आप देखो, वॉल्यूम अप और डाउन करने का बटन, चैनल सीक करने के बटन, मोड का बटन, वॉइस कमांड का button, call pick and drop करने का बटन। यहाँ पे आपको एमआईडी में टॉगल करने के स्विचेस मिलेंगे, पेडल शिफ्टर्स मिलते हैं आपको इसके अंदर। एंड यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स का लीवर मिलेगा, हेडलैम्प्स और इंडिकेटर का लीवर आपको यहाँ पे मिलता है। वाइपर्स का फ्रंट एंड रियर वाइपर्स का लीवर आपको यहाँ पे मिलेगा। रेन सेंसिंग वाइपर्स नहीं आते हैं, लेकिन ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स आपको मिल जाएंगे इसके अंदर। एंड स्टीयरिंग व्हील को आप टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों तर, दोनों तरीके से एडजस्ट भी कर सकते हो। इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो ये तो आपको वही सेम मिलता है। यहाँ पे आपको आरपीएम मीटर मिलेगा सिल्वर क्रोम इंसर्ट्स के साथ। यहाँ पे आपको इंजन टेम्परेचर मिल रहा है, राइट हैंड साइड स्पीडोमीटर, 200 की टॉप स्पीड, एंड नीचे आपको मिलता है फ्यूल लेवलर। एमआईडी की बात करें तो एमआईडी के अंदर आपको आउटसाइड टेम्परेचर दिखा रहा है, करंट इकोनॉमी दिखा रहा है। आफ्टर रीसेट 7.3 किलोमीटर पर लीटर की ये माइलेज दे रही है। 2404 गाड़ी टोटल रन करी है अभी। एंड इसके अलावा आपको रेंज दिखा रहा है, अभी देखो ऑलमोस्ट हाफ टैंक है एंड हाफ टैंक में ट्रिपल वन की रेंज दिखा रहा है। आफ्टर रीसेट twenty eight point twenty eight per hour की, अ, वो है। इको इंडिकेटर मिलेगा आपको इसके अंदर एंड फ्यूल कंजम्पशन आ रहा है और स्टीयरिंग व्हील का दिखाता है, स्टीयरिंग व्हील मतलब टायर सीधे हैं या नहीं है। डिजिटल स्पीड आ गई इसके अंदर और म्यूज़िक अगर आप कनेक्ट करोगे तो आ जाएगा, कोई मैसेज होगा तो आ जाएगा। सेटिंग्स आप काफ़ी सारी इसके अंदर कर सकते हो व्हीकल की, जैसे आपको जो रियर बूट है वो आपको ओपन करवाना है नहीं करवाना है वो भी आप इसके अंदर सेटिंग कर सकते हो। सो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, जो आता है ठीक है, कुछ नहीं कर सकते। Toyota fortuner में यही आता है। ऊपर आपको soft touch material, hard plastics है but little bit of a soft touch material है, फील गुड फैक्टर है यहाँ पे। ये आपको लेदर अपहोल्स्ट्री मिलेगी। दिस इज अ चिलर, इसके अंदर आप अपना कोई भी बेवरेज ठंडा कर सकते हो। बाइक स्विचिंग यहाँ पे भी मिलेगी। लॉकेबल फंक्शन के साथ आपको ग्लव बॉक्स मिलता है इसके अंदर। यहाँ पे आपको एसी वेंट्स मिलेंगे। यहाँ पर आपको क्लॉक मिलती है, हैजार्ड लाइट का बटन मिलेगा। एंड ये आप देख रहे हो इसका टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट पैनल, जिसके अंदर एप्पल कार पे एंड्रॉइड ऑटो वायरलेस नहीं आता है। यस, बाकी ये गाड़ी की हिस्ट्री भी दिखाता रहेगा, क्लियर भी कर सकते हो आप इसको। एंड बेसिक है, Bluetooth, radio, navigation, Apple CarPlay, Android Auto, wireless नहीं आता है, नॉर्मली आता है इसके अंदर। बाकी आप ये चेकआउट करो, नॉर्मल छोटी सी स्क्रीन है, कोई बहुत ज़्यादा बड़ी स्क्रीन भी नहीं है। Audio, phone, apps, info, setup. Info में बस वही आपको जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिखा रहा है क्लस्टर के अंदर, वो इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिखाएगा, वही बेसिक चीज़ है। यहाँ पे आपको लेदर अपहोल्स्ट्री मिलती है। अब आवाज़ सुनो कितनी प्रीमियम है, वाइट स्टिचिंग के साथ। एंड क्योंकि ये अब बी एस सिक्स वाली गाड़ी आ गई है तो यहाँ पे आपको सीट बेल्ट का भी बना हुआ आता है। हाँ, तो ये देखो आप, पांचों सीट बेल्ट्स का आता है इसके अंदर, यहाँ पे बना हुआ। ये लेटेस्ट अपडेट है फॉर्च्यूनर के अंदर। नीचे आपको डुअल क्लाइमेट कंट्रोल एसी मिलता है, यानी कि पैसेंजर साइड अलग एंड ड्राइवर साइड अलग, एंड आप सिंक्रोनाइज भी कर सकते हो इसके अपने according. AC is a chiller जो कि बात है। यहाँ पे आपको वेंटिलेटेड सीट्स का ऑप्शन मिलता है, passenger side and driver side दोनों साइड। यहाँ पे आपको एक यूएसबी पोर्ट का ऑप्शन मिलेगा, ट्वेल्व वोल्ट का पावर आउटलेट, एंड यहाँ पे स्पेस मिलता है सामान रखने के लिए। जैसे मैंने फ़ोन रखा हुआ है वो भी पूरा नहीं आ रहा है, बट ठीक है। यहाँ पे आपको स्पेस मिलता है छोटा मोटा सामान और रखने के लिए, आप फ़ोन रख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आपको प्रीमियम वुड फिनिश मिलती है जो बहुत प्रीमियम और एलिगेंट लग रही है। यहाँ पे आपको दो कप होल्डर्स मिलेंगे, क्रोम इंसर्ट्स, इसका automatic gear lever, silver finish, eco mode, power mode भी आता है इसके अंदर, ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ऑफ करने का बटन आता है, टिपिकल टोयोटा हैंड ब्रेक जिसके अंदर आपको वाइट कलर की स्टिचिंग मिलती है, लेदर अपहोल्स्ट्री मिलेगी, क्रोम टिप मिलता है। ये इसका armrest, proper leather wrapped and cushioned armrest, proper आपको स्पेस मिलेगी यहाँ पे। आई आर वी एम मिलता है आपको इसके अंदर, automatic I R V M, sunglass holder. इसका थोड़ा सा क्वालिटी मुझे फिल्दी लगा है, देखो आप। प्लस रीडिंग लैम्प्स मिलेंगे आपको इसके अंदर, L E D reading lamps, grab handles. Passenger side sunshade के ऊपर आपको वैनिटी मिरर एंड लाइट मिलेगी। ड्राइवर साइड सनशेड के ऊपर आपको टिकट होल्डर मिलता है एंड लाइट एंड मिरर यहाँ पे भी मिलेगा। यहाँ पे भी आपको ग्रैब हैंडल मिलता है एंड यहाँ पे आपको कुछ क्रूज कंट्रोल का बटन मिलता है जो सबसे अलग मिलता है टोयोटा के अंदर। एंड ऐसा आपको कुछ डैशबोर्ड व्यू मिलता है इस गाड़ी के अंदर ना, मतलब इस गाड़ी के अंदर फीचर्स नहीं है बट ये गाड़ी कॉन्फिडेंस देती है भाई, जो बात है वो बात है। ये गाड़ी सच में बहुत ही अमेजिंग कॉन्फिडेंस देती है। मतलब जब आप इसको रोड पे लेके चलोगे ना, आपको ऑटोमेटिकली फील आ जाएगा। चलो गाड़ी को बूट अप करके भी दिखा देता हूँ। सो डीजल इंजन की तरह जो ये रोर तो नहीं करती, एंड थोड़ा रेव भी कर देता हूँ। ये है भाई इसका रोर। एंड कुछ रियर व्यू कैमरा की लुक की बात करें तो आप ये देखो ऐसा कुछ लुक मिलता है, ठीक है, डिसेंट इनफ है, not so good not so bad, परेशानी कोई नहीं होती। अब चलते हैं इसके मेन पार्ट की तरफ, विच इज़ इसका इंजन बे, जो कि इसका मतलब मेन पार्ट है मेरे हिसाब से। एंड इंजन शट ऑफ कर देते हैं।
सो, इसके अंदर आता है 2.7 litre four cylinder petrol engine producing 164 horse power and 245 newton metre of torque इसके अंदर आता है। ये इसका पेट्रोल वाला इंजन है। डीजल में तो आपको पता ही है, बट पेट्रोल में जिन लोगों की रनिंग भाई कम है ना, मेरे हिसाब से अच्छी गाड़ी है। अभी ब्रीफ देता हूँ, पहले इसको ओपन कर लूँ। सो, ये है इसका मैसिव मैसिव बोनट भाई, बहुत भारी है, एक हाथ से तो बड़ी मुश्किल से उठ रहा है। प्रॉपर इंसुलेशन मिलेगी आपको एंड ऐसा दिखता है कुछ आपका पेट्रोल इंजन, Toyota fortuner का पेट्रोल इंजन। एंड यहाँ पे आपको कुछ स्पेस मिलता है अगर आपको कुछ भी एक्स्ट्रा करवाना है ऑफ रोडिंग टाइप चीज़ों के लिए। सो, ये है कुछ इसका engine bay. ओवरऑल 42 लाख रुपीस के अंदर अगर ये गाड़ी, मतलब depending upon the number and everything, 42 lakhs के अंदर मेरे हिसाब से कोई बुराई नहीं है। जहां ग्लॉस्टर 48 लैक्स पहुंच चुकी है, डीजल वाली 46 लाख पहुंच चुकी है। अगर आप लोगों की रनिंग ज़्यादा नहीं है ना, अभी देखो आप ये 6 मंथ्स ओल्ड कार है एंड सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ चली कितनी है, 2500 किलोमीटर्स। तो अगर आप लोगों की रनिंग कम है एंड आपको नो नॉनसेंस कार चाहिए एंड टोयोटा का ट्रस्ट चाहिए एंड फॉर्च्यूनर की रिलायबिलिटी चाहिए एंड भाई रोला चाहिए ना, मेरे हिसाब से भाई अल्टीमेट गाड़ी है Toyota fortuner. भाई कैसी लगी आपको Toyota Fortuner four by two automatic petrol का वीडियो जरूर बताना कमेंट में जाके। वीडियो में जरा भी कुछ अच्छा लगा ना तो प्लीज़ लाइक करें वीडियो को, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को एंड बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें ताकि ऐसी अमेजिंग वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लाता रहूँ, अमेजिंग गाड़ी आप लोगों के लिए लाता रहूँ एंड आप लोगों को एंटरटेन करता रहूँ। एंड हाँ, do not forget to follow me on Instagram as well. Instagram ID आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रही है। तो फिर चलिए मिलता हूँ ऐसे किसी और वीडियो में। Till then bye, take care, signing off.